जनपत पंचायत शिवनी मालवा दोरा विकास खंड इस तरिये अंतोदय मेले का किया गया शुबारम तहसील के कई हित ग्रहियों को मिला लाब शुकरवार को शिवनी मालवा हाई स्कूल मैदान में विकास खंड इसतर ये मेले का आयोजन किया गया जिसमें जन्पत पंचायत सिवनी मालवा के दौरा कई हित ग्रहिएं को लाब दिया गया आपको बता दें के इस कारिक्रम में एक लाख 55,000 से जादा हितकराईओं को लाप्रदान किया गया और राशी विविन्न विभागयों की ओर से लाबन बिद की गई यूँ तो ये एक सरकारी कारिक्रम था पर जन प्रतिनिदियों का भाशन शुरू हुआ तो मेला कम और भारती जनता पार्टी की आम सभाध जादा नज़रआई जितने भी जन प्रतिनिदी मन्च से उद्भोधन कर रहे थे सबी ने आगाभी चुनाओ में भारती जनता पार् कुछ और ही बया कर रही थी कारिक्रम का समय लगभग 11 बजे दिया गया था पर दो घंटे धूप में हितगरहियों को कारिक्रम के शुरू होने का इंतजार करना पड़ा और जैसे तैसे कारिक्रम की शुरुआत हुई तो आधे समय जन प्रतिनीदियों के सम्मान समारो और उत किंबल योजना आयुशमान भारत योजना हितगरहियों और आम जनता के लिए बहुत लापकारी है अब कोई भी वेक्ति सरकारी योजनाओं से वन्चितना रहे इसके लिए हमने सबल योजनाओं की शुरूआत की है जिसमें कई प्रकार की मदद सरकार की और से आम आदमी पहुंचती रहे अंतियोदय मेले जैसे सरकारी कारिक्रम को देख कर इस बात का एसास होने लगा है कि अब चुनाव नजदीक आने वाले हैं क्योंकि कारिक्रम में चुनावी रंग चड़ा हुआ था और खाली कुरसियां आम जनता का और हित ग्रहियों का इंतजार कर रही थी और कहीं न कहीं इस बात का संदेश भी दे रही थी कि ये विदान सुभा चुनाव की होने वाली तयारियों का जाय जाये आपको बता दे के इस बार सिवनी मालवात तहसील में विधान सभात चुनाओ बड़ा ही रोचक होगा सरकार की इतनी महतपूर्ण और इतनी बड़ी योजना के मेले कारिक्रम में इस्थानी विधायक सर्तार सिंग के कारिक्रम का विलम से आना चर्चा का विशे बना रहा यह अन्तोदय मेला है अन्तोदय का मतलब है कि समाज का ऐसा वर्च है जो बहुत कुशे रह गया है जिसको हम गरीभी के सकते हैं और हमारी सरकार का पूरा फ्यास है इस वर्च को आगे लाना है अपनी सम्मान पुरोग जिंद्धी जी सके इस बार का फ्यास करना है पुर जावा भी आवास में भी लगवग इस शेक्र में साड़े इस ब्लाप में साड़े तीन हजार साड़े तीन चो आवास बने हैं जो आपन भी हो रहे हैं शिवनी मालवा से ये थी शशिकांत शर्मा की रिपोर्ट